Hello everyone, Divyansh here from Resonance. और IJSO का हमारा चैप्टर चल रहा था, Respiration पार्ट वन हो गया था, जिसमें एरोबिक एनारोबिक रिएक्शन तक हमने डिस्कस कर लिया था। अब इस वाले लेक्चर में जो कि हमारा पार्ट टू, इसमें हम उसके आगे से पढ़ेंगे। एक बोर्ड का टॉपिक है या एक जनरल टॉपिक है, पहले वो डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम थोड़ी बहुत और चीज़ें डिस्कस करते हैं। पार्ट थ्री से हम Respiration इन ह्यूमंस चालू कर देंगे। इस पार्ट को कंटिन्यू करते हैं। मैंने बोला एक जनरल टॉपिक, एक बोर्ड जैसा टॉपिक है, तो वो टॉपिक क्या है, various pathways of glucose breakdown. अब मैंने यहाँ पहले से ये बना रखा है ताकि वीडियो की लेंथ थोड़ी कम हो जाए। Various pathways of glucose breakdown जो है ना, ये हमारी एनसीईआरटी में एक डायरेक्ट टॉपिक दे रखा है, डायरेक्टली हमें गिवन है क्वेश्चन। देख लेते हैं होता क्या है। देखो, अगर मैं सिंपल आपको बताऊं तो एरोबिक रिएक्शन और एनारोबिक रिएक्शन दोनों को मर्ज करके जब आप एक साथ लिख दोगे तो that is called various pathways of glucose breakdown according to our NCERT. ठीक है ना। होता क्या है इसमें भाई, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन है तो भाई ग्लूकोज लिखेंगे, सबसे पहले ब्रेकडाउन करना होगा, ग्लूकोज है, ग्लूकोज हमने लिखा, ग्लूकोज ब्रेकडाउन होके किसमें जाता है, पायरुविक एसिड में या पायरुवेट में। ग्लाइकोलाइसिस हुआ ग्लूकोज का साइटोप्लाज्म के अंदर और पायरुवेट में कन्वर्ट हो गया। ओके, यहां तक तो एरोबिक रिएक्शन और एनारोबिक रिएक्शन दोनों क्या थी, सेम थी एकदम। उसके बाद क्या हुआ, फर्स्ट हम डिस्कस करते हैं यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म ईस्ट। अगर ईस्ट एनारोबिक कंडीशंस में है तो क्या करेगा, two ethanol plus two C O two plus two ATP, yeast के ये प्रोडक्ट्स आएंगे हमारे पास अगर वो एनारोबिक Respiration कर रहा है तो। उसके बाद बारी आती है हमारी मसल्स की। भाई मसल सेल में क्या होता है, जब हम एनारोबिक Respiration करते हैं, भाई मैं अगर किसी भाई तरीके से रनिंग कर रहा हूं, मैं रनिंग कर रहा हूं या मैं कोई भी एक्सरसाइज कर रहा हूं, तो हमारी मसल्स एनारोबिक कंडीशन में चल जाएगी। क्यों? क्योंकि उस टाइम हमारी बॉडी को सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं मिलेगा। सांस फूलती है ना, वही कह रहा हूं। अब अगर सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं मिलेगा यानी O2 insufficient है तो क्या होगा, हमारी बॉडी या कि यानी हमारी muscle cells lactic acid produce करेंगी और साथ के साथ दो एटीपी भी प्रोड्यूस करेंगी। तो एटीपी हमें यहां भी मिल रही है, बट जो लैक्टिक एसिड है वो प्रोड्यूस होगा और वो हमारी मसल्स में, मसल सेल्स में जाकर इकट्ठा हो जाएगा, डिपॉजिट हो जाएगा, और उसी वजह से हमें क्या आता है, मसल क्रैम्प्स। तो कभी भी क्वेश्चन आए कि आपको मसल क्रैम्प्स क्यों आते हैं, तो हमारी बॉडी एनारोबिक कंडीशन में चल जाती है, उसकी वजह से लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन होता है और वो लैक्टिक एसिड हमारी मसल सेल्स में जाकर डिपॉजिट हो जाता है। That's why हमें क्या आते हैं, क्रैम्प्स आते हैं। और लास्टली भाई दोनों हमने एनारोबिक कंडीशंस डिस्कस कर लिया, अब एरोबिक भी कर लेते हैं। मैंने बोला था कि एरोबिक और एनारोबिक रिएक्शन को जब आप मर्ज कर देंगे तो that is various pathways of glucose breakdown. अब क्या हो रहा है, O2 present है, नॉर्मल कंडीशन है, तो क्या होगा, क्रेब्स साइकिल चलेगी माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। तो फिर ये दोनों रिएक्शंस कहाँ हो रही थी, माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं हो रही थी। तो, तो एनारोबिक रिएक्शंस ग्लाइकोलिसिस से लेकर एंड तक पूरा कहाँ तक होता है, साइटोप्लाज्म में होता है। जो और हमारी एरोबिक रिएक्शन है उसमें पायरुविक एसिड तक जो रिएक्शन है, यानी ग्लूकोज से पायरुविक एसिड बनना, that happens in cytoplasm. After that क्या होता है, अ, जो O2 है, O2 की प्रेजेंस में क्रेब्स साइकिल रन करती है और वो कहाँ रन करती है, माइटोकॉन्ड्रिया में, जिसके बाद हमें प्रोडक्ट्स क्या मिलते हैं, 6 molecules of CO2, 6 molecules of H2O and lastly 38 ATP and sometimes 36 दे रखा होता है कहीं कहीं बुक्स में हमें, है ना। तो इस चीज का हमें ध्यान रखना है। अब 36 क्यों होता है वो तो हम कभी और देखेंगे। तो वेरियस पाथवेज ग्लूकोज ब्रेकडाउन खत्म हो गया, सिंपल सी चीज थी, एरोबिक एनारोबिक रिएक्शंस को आपने क्या कर दिया, मर्ज कर दिया। Now, uh, move on to our next topic, that is respiration in plants. बहुत ही सिंपल चीज है। Parts of plants like stem, leaves and roots, या तो स्टेम हो गया या लीव्स हो गई या रूट्स हो गई, इन्हीं पार्ट से जो हमारा प्लांट है वो भी क्या करते हैं, गैसेस एक्सचेंज। अब देखो प्लांट्स करते हैं फोटोसिंथेसिस, उसके लिए भी उन्हें किसकी रिक्वायरमेंट है, CO2 की। रात में प्लांट्स रिलीज करते हैं ऑक्सीजन, तो यार प्लांट्स भी तो गैसेस का एक्सचेंज कर रहे हैं और उसके लिए उन्हें क्या चाहिए, उन्हें कोई रेस्पिरेटरी सरफेस चाहिए। भाई प्लांट्स कहाँ से गैसेस का एक्सचेंज करेंगे, तो प्लांट्स के जो तीन पार्ट हैं, मेन तीन पार्ट्स कौन से, रूट, स्टेम एंड लीव्स, उनके ही थ्रू वो गैसेस एक्सचेंज को करते हैं, CO2 in, O2 out या O2 in and CO2 out. तो सबसे पहला है हमारे पास लीव्स। लीव्स में प्रेजेंट होते हैं tiny pores that are known as stomata, and stomata के थ्रू जो प्लांट्स है वो हम अपनी गैसेस का एक्सचेंज करेंगे। स्टोमेटा में गार्ड सेल्स होते हैं और वो गार्ड सेल्स स्टोमेटा की ओपनिंग एंड क्लोजिंग को कंट्रोल करते हैं। इसमें ज्यादा याद नहीं रखना, स्टोमेटा है लीव्स के अंदर और उसके थ्रू प्लांट्स क्या करेंगे, गैसेस का एक्सचेंज कर लेंगे। देन बात आती है अब जो, अ, स्टेम है वो कैसे गैसेस का एक्सचेंज करेगा। भाई स्टेम करता है क्या, ग्रीन स्टेम जो होता है उसमें क्या है, ग्रीन स्टेम में तो स्टोमेटा प्रेजेंट होता है, बट जब स्टेम हार्ड हो जाता है, वुडी हो जाता है, स्टेम, अ, ओल्ड हो जाता है, तो कुछ इस तरीके का होता है और ऐसे स्ट्रक्चर्स आ जाते हैं स्टेम के अंदर, ऐसे ओपनिंग्स आ जाती है स्टेम के अंदर, जिन्हें हम बोलते हैं लेंटिसल्स। क्या बोलते हैं इन्हें हम, लेंटिसल्स बोलते हैं। कुछ भी नहीं, लूजली अरेंज सेल्स होते हैं लेंटिसल्स में, लूजली अरेंज्ड है तो इसका मतलब उनके बीच में स्पेसेस प्रेजेंट है, जिसकी वजह से वो गैसेस एक्सचेंज कर सकते हैं। सबसे मिनिमम अमाउंट में अगर प्लांट्स किसी से गैसेस एक्सचेंज करते हैं तो वो है हमारे लेंटिसल्स, ठीक है। इसके बाद लास्ट रूट।
अगर हम रूट की बात करें तो रूट में प्रेजेंट होते हैं रूट हेयर्स, वाटर को एब्जॉर्ब करने में भी रूट हेयर्स का रोल होता है, और यही रूट हेयर्स हैं जो कि गैसियस एक्सचेंज में भी काम में आते हैं। भाई सॉइल है, सॉइल के अंदर स्पेसेस प्रेजेंट है और उन स्पेसेस में एयर भी है, तो उस एयर को एक्सचेंज करने का काम रूट्स से कौन करता है, रूट हेयर्स करते हैं। इतनी बात क्लियर है। तो हमने क्या देखा, जो लीफ है, लीफ में प्रेजेंट होते हैं स्टोमेटा और वो हेल्प करते हैं गैसेस एक्सचेंज में, साथ के साथ ट्रांसपीरेशन और, और भी प्रोसेस होते हैं, बट अभी हम RespiRATION पढ़ रहे हैं तो उस अकॉर्डिंग देखेंगे। फिर होता है स्टेम, स्टेम में होते हैं लेंटिसेल्स, लूजली बाउंड सेल्स होते हैं लेंटिसेल्स के, जो गैसेस एक्सचेंज में हेल्प करेंगे। उसके बाद लास्टली बारी किसकी आती है हमारे पास, रूट हेयर्स की, जो कहाँ प्रेजेंट होते हैं, रूट्स में प्रेजेंट होते हैं, और ये भी गैसेस एक्सचेंज में हेल्प करते हैं। तो RespiRATION इन प्लांट्स इतना सही था। आगे बढ़ते हैं भाई, प्लांट्स पढ़ लिया हमने, पेड़ पौधे पढ़ लिया, अब जानवरों की बारी कर लेते हैं, यानी कि Animals के बारे में पढ़ लेते हैं। RespiRATION इन Animals हमारा टॉपिक है, और देखो हर एक एनिमल का हैबिटेट अलग-अलग होता है, है ना, तो हर एक एनिमल भी अलग-अलग तरीके से रेस्पायर करेगा। अब हम यार बात करें कि जो पानी में रह रहे हैं तो पानी वाले अलग तरीके से करेंगे, है ना, और ऐसे ही बहुत सारे Animals हैं और बहुत सारे Animals के पास अलग-अलग तरीके के रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स होते हैं जो कि क्या करते हैं, उनको RespiRATION करने में हेल्प करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जो Animals स्किन से RespiRATION करते हैं, they are known as, uh, it is known as cutaneous respiration. और स्किन से RespiRATION करने वाले ex-, uh, examples हैं हमारे पास अर्थवॉर्म एंड फ्रॉग। उसके बाद ट्रेकियल RespiRATION, ट्रेकिया क्या होता है, ट्रेकिया तो ह्यूमंस में होता है, तो ये वो वाला ट्रेकिया नहीं है। इंसेक्ट्स के अंदर भी क्या होता है, ट्रेकिया प्रेजेंट होते हैं, मतलब इंसेक्ट्स के अंदर भी ट्यूब्स प्रेजेंट होती हैं। देखो मैं बताता हूँ, अगर ये एक पाइप की तरह स्ट्रक्चर बताऊं, इंसेक्ट्स में बहुत सारे टाइनी पोर्स होते हैं दैट आर कॉल्ड स्पाइरेकल्स। तो ये क्या है, ये ओपनिंग है इंसेक्ट्स पे, पोर्स प्रेजेंट होते हैं, होल्स प्रेजेंट होते हैं, स्पाइरेकल्स बोलते हैं उन्हें। ये स्पाइरेकल्स के थ्रू एयर आई, ये ट्रेकिया है, ये क्या है, ट्रेकिया। स्पाइरेकल्स से ट्रेकिया में एयर आई और ये फिर ट्रेकियोल्स में चली गई, और इन ट्रेकियोल से क्या होता है, डिफ्यूजन के थ्रू वो गैसेस एक्सचेंज हो जाती है। तो इसी स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, ट्रेकिया बोलते हैं, और ये इंसेक्ट्स में प्रेजेंट होता है जिसके थ्रू इंसेक्ट्स रेस्पायर करते हैं। उसके बाद बारी आती है गिल्स की। एक्वेटिक Animals में गिल्स होते हैं, जैसे कि फिशेज हो गई, क्रस्टेशियंस हो गई, यानी कि प्रॉन्स वगैरह आपने नाम सुना ही होगा हमेशा, इनके पास क्या होते हैं, गिल्स। और जो गिल्स से RespiRATION होता है उसे अपन बोलते हैं ब्रांकियल RespiRATION। लास्टली लंग्स, हमारे पास मैमल्स के पास लंग्स हैं, तो देख लेते हैं जो Animals लंग्स के थ्रू RespiRESPIRATION कर रहे हैं, that is called pulmonary respiration. And उसके एग्जाम्पल है हमारे पास mammals, birds, amphibians and reptiles. Amphibians यानी कि एक फ्रॉग भी हो गया। भाई फ्रॉग एक ऐसा एनिमल है ना जो स्किन से भी RespiRESPIRATION कर लेता है, उसकी जो बकल कैविटी है, बकल कैविटी में भी लाइनिंग प्रेजेंट होती है, उसके थ्रू भी वो RespiRESPIRATION कर लेता है। और लास्टली फ्रॉग लंग्स से भी RespiRESPIRATION कर लेता है। तो फ्रॉग तीन तरीके का RespiRESPIRATION करता है उसकी लाइफ की अलग-अलग स्टेजेस में, pulmonary respiration, buccopharyngeal respiration and cutaneous respiration. ठीक है, तो ये RespiRESPIRATION इन Animals अलग-अलग ऑर्गन्स की बात हो गई है। आगे बढ़ते हैं। अब evolution of respiratory system. Respiratory system धीरे-धीरे इवॉल्व हुआ भाई, इवॉल्यूशन हुआ। ऐसा तो था नहीं कि Animals या प्लांट्स हमेशा से एडवांस थे, पुराने जमाने के भी थे। ठीक है भाई, पुरानी चीजें क्या होती है, उतनी एडवांस नहीं होती, तो जो पुराने Animals थे उनमें भी उतनी एडवांस चीजें नहीं थी। तो इन प्रोटोजोअन्स, ठीक है, पॉरीफेरा, प्रोटोजोअन्स, प्रोटोजोआ का एग्जांपल मैं बताऊं अमीबा, पॉरीफेरा का एग्जांपल मैं बताऊं स्पॉन्जिला, टीनोफोरा हो गया, सीलिनट्रेटा हो गया, प्लेटी हेलमिन्थीज हो गए, एस्केहेलमिन्थीज हो गए। डाइवर्सिटी अगर चैप्टर पढ़ा हो तो याद होगा आपको, एनालिडा हो गया, अर्थवॉर्म यानी कि। और तो ये जो क्लासेस हैं Animals की, ठीक है, इनमें क्या होता है भाई, ये अलग-अलग है, अलग-अलग हमने डिवाइड कर रखे हैं। तो ये जो है इनमें ना RespiRESPIRATION किससे होता था, via diffusion through general body surface, यानी कि इन कैटेगरीज में जितने भी Animals आते हैं उनमें RespiRESPIRATION उनकी बॉडी सरफेस के थ्रू होता था और बाय डिफ्यूजन। बाकी डिफ्यूजन में तो हमारे भी होता है, बट हम अपनी डायरेक्टली बॉडी सरफेस से नहीं करते। हमारे में प्रॉपर ऑर्गन्स प्रेजेंट है, यहाँ प्रॉपर ऑर्गन्स प्रेजेंट नहीं थे, ये बॉडी सरफेस से ही इनका RespiRESPIRATION कर रहे थे। ठीक है भाई, एग्जाम्पल देख लो ना तुम, मैं बताता हूँ तुम्हें। एनालिडा, एनालिडा में अर्थवॉर्म आते हैं। अर्थवॉर्म को हमने देखा भी स्किन से RespiRESPIRATION करता है, स्किन उसकी बॉडी सरफेस ही है ना, हाँ बिल्कुल। प्रोटोजोआ की बात करें, अमीबा यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है। यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म के पास होता ही क्या है, उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, उसकी जनरल बॉडी सरफेस, तो वो जनरल बॉडी सरफेस से ही तो RespiRESPIRATION करेगा। अगर मैं बताऊं आपको, ये एक अमीबा का स्ट्रक्चर है भाई, कुछ भी बना दो वो अमीबा ही होता है। ये न्यूक्लियस आ गया। अब अमीबा के पास है ही क्या, ये एक मेम्ब्रेन ही तो है इसकी, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, तो इससे ही O2 आएगा और इससे ही CO2 चला जाएगा। ठीक है, तो जनरल बॉडी सरफेस से ही तो RespiRESPIRATION करा ना, इसके पास कोई रेस्पिरेटरी ऑर्गन थोड़ी है। अर्थवॉर्म ने जब RespiRESPIRATION करा था तो अर्थवॉर्म के पास सिर्फ स्किन ही तो थी, स्किन के अलावा कोई पर्टिकुलर ऑर्गन था क्या? नहीं, तो स्किन ही तो उसकी बॉडी सरफेस थी, है ना। तो ये जितनी भी कैटेगरीज थी इनके पास क्या होता है, जनरल बॉडी सरफेस से इन्होंने RespiRESPIRATION करा, यानी गैसेस एक्सचेंज करा through the process of diffusion. अब रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स की बात कर लेते हैं। अलग-अलग Animals में अलग-अलग तरीके के रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स आपको देखने को मिलते हैं। आर्थ्रोपोड्स की बात करें अपन तो आर्थ्रोपोड्स में भाई इंसेक्ट्स भी आते हैं और कुछ एक्वेटिक Animals भी आते हैं, ठीक है। तो जैसे कि आर्थ्रोपोड्स में क्या होते हैं, गिल्स होते हैं, ट्रेकियल रेस्पिरेशन यानी उनमें ट्रेकिया होता है, और बुक लंग्स। स्पाइडर्स जो होते हैं उनमें बुक लंग्स होते हैं, एक तरीके का रेस्पिरेटरी ऑर्गन है बुक लंग्स, जो कि स्पाइडर में हमें देखने को मिलता है। मोलस्का की बात करें, ठीक है, मोलस्क, तो ऑक्टोपस उसका एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है मोलस्क का। उसमें गिल्स होते हैं और टिनिडिया होता है, इनके थ्रू ये क्या करते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं। टिनिडिया कुछ नहीं है, कॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर होता है, कुछ कुछ एक्वेटिक Animals होते हैं, यानी मोलस्क की बात कर लेते हैं, कॉम्ब की तरह स्ट्रक्चर होता है, वो कॉम्ब की तरह स्ट्रक्चर से ही क्या होता है, वो रेस्पायर करते हैं, लोकोमोशन में भी हेल्प कर रहा है। इकाइनोडर्मेटा हो गए, स्टारफिश, डर्मल ब्रैंकिया होता है उसमें। इकाइनोडर्मेटा का एग्जांपल बताया, स्टारफिश, और उसमें डर्मल ब्रैंकिया होता है। नाम याद रख लो, ज्यादा डिटेल में नहीं जाएँगे इनकी, सिर्फ हम याद रख रहे हैं कि इनके पास क्या-क्या रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स प्रेजेंट है। एम्फीबियंस, कब से नाम सुनते आ रहे हैं भाई, हमने किसकी बात करी थी, फ्रॉग की एक एम्फीबियन है, बताया था मैंने, क्यूटेनियस करता है, पल्मोनरी करता है और बकोफेरेंजियल करता है। Cutaneous respiration skin, pulmonary respiration lungs और बकोफेरेंजियल रेस्पिरेशन बकल कैविटी से। लास्टली रेप्टाइल्स, भाई रेप्टाइल्स हो गए, बर्ड्स हो गए, मैमल्स हो गए, ये किससे कर रहे हैं रेस्पिरेशन, लंग्स से कर रहे हैं। वही बात क्लियर, ठीक है। इसमें ज्यादा देखने को कुछ था नहीं, नॉर्मल सी बात थी ये। हमने देखा अभी तक क्या कि ये जो इतनी कैटेगरी वाले Animals थे, प्रोटोजोआ, पॉरीफेरा, टीनोफोरा, सीलेंट्रेटा, पैथीहेलमिन्थीस, एस्केहेलमिन्थीस, एनालिडा, ये सब रेस्पिरेशन कर रहे थे जनरल बॉडी सरफेस से वाया डिफ्यूजन, और इनके पास अलग-अलग तरीके के रेस्पिरेटरी ऑर्गन होते हैं जो थोड़े से और अलग क्लासेस आती है और अलग-अलग कैटेगरीज आती है, जिसमें आती है arthropods, mollusc, echinodermata, amphibians and mammals वगैरह, ठीक है। अब इसके बाद भाई एक चीज होती है जिसे हम बोलते हैं रेस्पिरेटरी पिगमेंट। पिगमेंट से मतलब कलर, ठीक है। एक चीज बताओ भाई, हमारे ब्लड में अगर ऑक्सीजन चला जाएगा तो उस ऑक्सीजन को पूरे ब्लड में कैरी करने वाला, पकड़ने वाला, बाइंड करने वाला भी तो कोई चाहिए ना। तो हमारी बॉडी में ऑक्सीजन को, हमारे ब्लड में ऑक्सीजन को जो कैरी करता है that is called respiratory pigment, जो ऑक्सीजन को पूरे ब्लड में कैरी करेगा, जिसकी वजह से ब्लड में ऑक्सीजन क्या होगा, सर्क्यूलेट होगा। तो सबसे पहले रेस्पिरेटरी पिगमेंट हमेशा से सुनते आ रहे हैं हीमोग्लोबिन। कभी हम रिपोर्ट्स में भी सुनते हैं भाई इसका हीमोग्लोबिन कम हो गया, इसका ज्यादा हो गया, ठीक है। तो हीमोग्लोबिन एक रेड कलर का पिगमेंट है। हीम का मतलब और ग्लोबिन का मतलब, ग्लोबिन एक प्रोटीन है, हीम एक मेटल है, आयरन है, ठीक है। तो रेड कलर पिगमेंट है। वर्टिब्रेट्स की बात करें, वर्टिब्रेट्स क्या होते हैं, जिनके वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट होती है। तो वर्टिब्रेट्स की अगर हम बात करें तो आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स में मिलता है। हमने हमेशा पढ़ा है कि रेड ब्लड सेल्स रेड क्यों होती है, क्योंकि उसमें क्या प्रेजेंट होता है, हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है। और इनवर्टिब्रेट्स की बात करें तो ब्लड के प्लाज्मा के अंदर ही ये क्या होता है, डिसॉल्व फॉर्म में मिलता है हमें। उसके बाद जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट का, हीमोग्लोबिन का मेटल बेस है, that is iron, ठीक है, यानी F E two plus.
Fe2+ है मेटल बेस इसका, फेरस आयरन। तो रेस्पिरेटरी पिगमेंट का एक चीज बता देता हूं, इसमें एक प्रोटीन होगा और एक मेटल बेस, आ, मेटल का बेस होगा। तो हीमोग्लोबिन जो था उसमें क्या था, मेटल का बेस आयरन था और प्रोटीन था ग्लोबिन। अब हीमोइरिथ्रिन की बात करें, हीमोइरिथ्रिन पहली बार सुना होगा कुछ कुछ लोगों ने, ठीक है। तो हीमोइरिथ्रिन एक तरीके का रेस्पिरेटरी पिगमेंट है। अब ये होता है कलरलेस, एनालिडा कैटेगरी में है ये मिलता है, एनालिडा यानी अर्थवॉर्म वगैरह में ये मिलता है। और इसके साथ साथ इसका भी मेटल बेस क्या है, आयरन है। लास्टली दो चीजें और बच गई है इस वीडियो के लिए हमारे पास, हीमोसाइनिन। हीमोसाइनिन भी एक रेस्पिरेटरी पिगमेंट है, ग्रीन कलर का वैसे ये पिगमेंट होता है, ब्लू ये हो जाता है जब ये ऑक्सीजनेटेड हो जाता है। क्या हो जाता है, ऑक्सीजनेटेड। अच्छा एक चीज बता रहा हूँ, हीमोसाइनिन एक ऐसा पिगमेंट है जो कि कॉपर बेस होता है। देखो इसका मेटल का बेस क्या है, कॉपर का है, और जब ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है, जब ब्लड ऑक्सीजनेटेड होता है, तो हीमोसाइनिन ब्लड को क्या कलर दे देता है, ब्लू कलर दे देता है। और ये कहाँ मिलता है, या तो ऑर्थोपोड्स में मिलता है या मॉलस्का में मिलता है, यानी कि ऑक्टोपस में। तो ऑक्टोपस के ब्लड का कलर कैसा रहता है, ब्लू, या फिर जब वो ऑक्सीजनेटेड नहीं होता तो कलरलेस। ऑक्सीजनेटेड होगा यानी ऑक्सीजन से रिएक्शन कर लेगा अगर हीमोसाइनिन, तो वो ब्लू कलर देगा, ठीक है। साइनिन का मतलब ही होता है blue colour. Lastly echinochrome, echinochrome भी एक रेस्पिरेटरी पिगमेंट है, रेड कलर का होता है, इकाइनोडर्मेटा यानी स्टारफिश वगैरह में मिलता है, और इसका भी मेटल बेस आयरन का है। तो अभी तक क्या देखा रेस्पिरेटरी पिगमेंट्स में हमने, हीमोसाइनिन है, रेड कलर का होता है, मेटल बेस क्या होता है इसका, फेरस आयरन, ठीक है। हीमोइरिथ्रिन कलरलेस होता है, मेटल बेस इसका भी आयरन होता है, और ये एनालिडा में मिलता है। हीमोसाइनिन ग्रीन कलर होता है, अगर ऑक्सीजन से रिएक्ट कर जाता है तो ब्लू कलर का हो जाता है। मेटल बेस क्या होता है, कॉपर होता है। और इकाइनोक्रोम कहाँ मिलता है, इकाइनोडर्मेटा, फिर से बता रहा हूँ, स्टारफिश एक एग्जांपल है, इकाइनोडर्मेटा का सी अर्चिन एक एग्जांपल है, ठीक है। सी क्यूकम्बर एक एग्जांपल है, समुद्री ककड़ी, समुद्री खीरा, ठीक है। तो रेड कलर का ये भी होता है और इसका भी मेटल बेस आयरन का होता है। आज की वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो में हम ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much.